सो, अगर आपके पास Beaston पेट है then फिर भी ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सारे ट्रिक्स Beaston के साथ काफ़ी ओवरपावर हो जाते हैं। अब ये वाला ग्रेनेड को मैं फेंक रहा हूँ Beaston पेट के साथ और आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि ये कितना दूर में फट रहा है, लेकिन उसके अपोजिट पे ये ग्रेनेड को मैं विदाउट Beaston फेंक रहा हूँ और ये उसी के थोड़े पीछे ही आके फट जाता है। अब शायद आपको ये दोनों ग्रेनेड के बीच का डिस्टेंस उतना ज्यादा नहीं लग रहा होगा, लेकिन गेम के अंदर इतना ही डिस्टेंस काफी ज्यादा फर्क लाता है। So hello dear subscribers, welcome back to our channel. और आज के इस वीडियो पे हम लोग बात करने वाले हैं grenade विदाउट Beaston के बारे में। सो बेसिकली इस वीडियो का हम लोग दो पार्ट के अंदर डिवाइड करेंगे। फर्स्ट पार्ट में हम बात करेंगे कि विदाउट Beaston आपको किस तरह के गेम प्ले करना चाहिए और सेकंड पार्ट पर हम बात करेंगे cs rank के grenade एंगल्स के बारे में कि कैसे राउंड स्टार्ट होते ही आप एनिमी को इजीली नॉक कर सकते हो। एंड आप लोग बिल्कुल भी टेंशन मत लो क्योंकि दोनों पार्ट इसी वीडियो के अंदर रहने वाला है। सो हम लोग बात करते हैं पार्ट वन के नंबर टेन ट्रिक के बारे में कि विदाउट Beaston आपको कैसे गेम प्ले करना चाहिए। अब ये बात आपको अच्छे से पता होगा कि विदाउट Beaston grenade का रेंज काफी ज्यादा कम होता है। सो इसका मतलब ये है कि विदाउट Beaston grenade करने के लिए आपको एनिमी की एकदम क्लोज रेंज पे आना पड़ेगा। अब ये फर्क नहीं पड़ता कि आप एनिमी की क्लोज रेंज पे जा रहे हो या फिर एनिमी आपकी क्लोज रेंज पे आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं आराम से एनिमी के ऊपर फायर कर रहा था, लेकिन मुझे राइट साइड से फुट स्टेप का आवाज आया एंड मैंने चेक करने आया तो एनिमी मेरे क्लोज रेंज पे आ रहे थे, तो मैं उसी टाइम पे ग्रेनेड फेंक दिया और वो लोग इजीली नॉक हो गए। लेकिन वैसे इसके अपोजिट साइड पे मैं क्या कर रहा हूँ कि खुद एनिमी की क्लोज रेंज पे जा रहा हूँ और एनिमी के ऊपर ग्रेनेड करके उन लोगों को नॉक कर रहा हूँ। इसका मतलब ये है कि फर्क नहीं पड़ता कि एनिमी आपके पास आ रहे हैं या फिर आप एनिमी के पास जा रहे हो, लेकिन आपको grenade क्लोज रेंज पे ही यूज करना पड़ेगा। सो हम बढ़ते हैं नंबर नाइन ट्रिक की तरफ कि अगर आप अपने नॉक हुआ टीममेट को भी टारगेट करोगे then आप विदाउट Beaston भी एनिमी को इजीली नॉक कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे नीचे एनिमी का वेट कर रहा था, लेकिन मैंने जैसे ही देखा कि मेरा टीममेट ऊपर नॉक होकर पड़ा है तो मैं उसी के पास ग्रेनेड कर दिया और वो एनिमी उसके पास था और वो इजीली नॉक हो गया। अब इसका ये मतलब नहीं कि आप अपने नॉर्मल टीममेट को टारगेट नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर एक मेरा टीममेट एनिमी से भाग रहा था और मैंने वहीं पर मेरी टीममेट के पास ग्रेनेड कर दिया और वो एनिमी इजीली नॉक हो गया। एंड बाय the way ये ट्रिक के साथ आप नॉक हुआ एनिमी को भी टारगेट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मेरे सामने एक एनिमी नॉक होकर पड़ा है तो मैं थोड़ा वेट करने के बाद जैसे ही देखा कि उसका टीममेट उसको रिवाइव देने आ रहा है तो मैं वहीं पे ग्रेनेड कर दिया और उसका टीममेट नॉक हो गया। सो हम बढ़ते हैं नंबर एट ट्रिक की तरफ एंड इस ट्रिक में आपको ये प्रेडिक्ट करना है कि एनिमी का नेक्स्ट मूव क्या होगा एंड उस हिसाब से आपको ग्रेनेड करना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने ये नोटिस करा कि सामने वाले विंडो के अंदर एक एनिमी है, तो मैंने उस तरह की ग्रेनेड करा जैसे वो एनिमी विंडो से बाहर निकला तो वो नॉक हो गया। एंड वैसे यहाँ पर मैंने विंडो से एक एनिमी को स्पॉट करा एंड उसको स्पॉट करने के बाद सबसे पहले मैंने अपनी लोकेशन चेंज करके एनिमी के क्लोज पे गया एंड यहाँ पे मैंने grenade को करा, लेकिन वो एनिमी अंदर चला गया, लेकिन उसके पीछे एक और उसका टीममेट था एंड मैंने उसी के पास grenade कर दिया। सो हम बढ़ते हैं नंबर सेवन ट्रिक की तरफ एंड इस ट्रिक पे आपको ओनली विंडो को टारगेट करना है। फॉर एग्जाम्पल बहुत से ऐसे मैप्स होते हैं जहां पर बिल्डिंग एक दूसरे के एकदम नजदीक होते हैं एंड उसी बिल्डिंग के अगर आप विंडो को टारगेट करोगे then आप बड़े ही इजी से एनिमी को ग्रेनेड से नॉक कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल कैथोलिक एक ऐसी लोकेशन है जहां पे बिल्डिंग्स एक दूसरे के एकदम नजदीक होते हैं एंड इसका मतलब यह है कि उनके विंडो भी एकदम क्लोज रेंज पे होते हैं। सो इसकी एडवांटेज लेते हुए अगर आप विंडो से दूसरे विंडो पे ग्रेनेड कर दोगे then enemy को पता भी नहीं चलेगा कि कब ग्रेनेड उसके पास फट गया। सो हम बढ़ते हैं नंबर सिक्स ट्रिक की तरफ एंड इस ट्रिक पे आपको ओनली एयर ड्रॉप्स को टारगेट करना है। अब ये इसीलिए क्योंकि आपको ये बात अच्छे से पता होगा कि एयर ड्रॉप के अंदर कितना एक्सपेंसिव लूट पड़ा हुआ रहता है एंड इसीलिए मैक्सिमम एनिमी उस एयर ड्रॉप को लूटने के लिए उसके नजदीक में आते हैं। तो इसीलिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, बस एयर ड्रॉप आते ही उसके नजदीक में जाकर आपको वेट करना है। बहुत से एनिमी एयर ड्रॉप को लूटने के लिए आएंगे एंड उनके ऊपर ग्रेनेड करने से पहले हो सके तो उनको थोड़ा गन से डैमेज दे देना। इससे होगा ये कि उनको डैमेज पड़ने के बाद भी वो लोग ग्लूवल नहीं लगाएंगे क्योंकि वो एयर ड्रॉप के कवर में जा रहे हैं। तो जैसे वो एयर ड्रॉप के नजदीक में पहुंचेंगे आपको बस ग्रेनेड को कुक करके फेंक देना, वो लोग इजीली नॉक हो जाएंगे। अब ये ट्रिक जितना ईजी है उतना खतरनाक भी है क्योंकि एनिमी एयर ड्रॉप के पास जा रहा है एंड एयर ड्रॉप से ग्रेनेड भी मिलता है। तो अगर वही एनिमी ग्रेनेड कुक करके आपकी तरफ फेंक दे then आप भी नॉक हो सकते हो। सो इस चीज का भी थोड़ा ध्यान रख लेना। सो फिर बढ़ते हैं नंबर फाइव ट्रिक की तरफ। बेसिकली ये ट्रिक नहीं है, छोटा सा टिप है कि विदाउट Beaston ग्रेनेड करने के लिए पेशेंस काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि थोड़ी देर पहले मैंने आपको बोला कि विदाउट Beaston ग्रेनेड करने के लिए हमेशा आपको क्लोज रेंज पे जाना पड़ेगा, लेकिन हर टाइम एनिमी आपकी क्लोज रेंज में नहीं होता है क्योंकि कभी कभार सामने वाला एनिमी कैंपर निकल जाता है। फॉर एग्जाम्पल अब मैंने एक एनिमी को स्पॉट करा जो कि सामने वाली बिल्डिंग के ठीक ऊपर है। अब मैं यहाँ पे इसीलिए वेट कर रहा हूँ क्योंकि विदाउट Beaston ग्रेनेड उतना दूर जाएगा तो नहीं, तो इसीलिए मैंने क्या करा कि सामने ट्रक के पास मूव करा एंड जैसे ही मुझे लगा कि वो एनिमी मेरे काफी क्लोज में आ चुका है तो मैंने फटाफट ग्रेनेड निकाल के फेंक दिया और उसको डैमेज आने के बाद मैंने गन से थोड़ा बहुत डैमेज देकर उसको नॉक कर दिया। अब ये तो मैंने बस कुछ ही टाइम वेट करा, लेकिन कभी कभार इससे ज्यादा भी वेट करना पड़ता है। सो फिर बढ़ते हैं नंबर फोर ट्रिक की तरफ एंड इस ट्रिक को अप्लाई करने के लिए फर्क नहीं पड़ता कि आपके पास Beaston पेट है या फिर नहीं। सो बहुत बार ऐसा होता है कि आप ग्रेनेड को कुक करते रहते हो और एनिमी आपकी काफी क्लोज में आ जाता है, तो उस टाइम पर आपको बस ग्रेनेड को उसी वॉल पे फेंक के अपना लोकेशन चेंज करना है और एनिमी उसी ग्रेनेड से फट जाएगा। सो फिर बढ़ते हैं नंबर थ्री ट्रिक की तरफ एंड अगर आपको याद होगा स्टार्टिंग में मैंने आपको क्लिप दिखाया था कि विथ Beaston और विदाउट Beaston ग्रेनेड के कितना डिस्टेंस होता है, तो ये ट्रिक पे आप वही डिस्टेंस को कवर कर सकते हो। सो उसके लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, बस ग्रेनेड को कुक करते हुए आपको एनिमी के नजदीक में जाना है एंड थोड़ा आगे जाने के बाद ग्रेनेड को फेंक देना और वो ग्रेनेड एनिमी के पास इजीली ब्लास्ट हो जाएगा। लेकिन एक चीज का ध्यान देना कि डिस्टेंस कवर करने के टाइम पर वो एनिमी आपको ना नॉक कर ले। सो हम बढ़ते हैं नंबर टू ट्रिक की तरफ एंड इसको आप कभी कवर अप्लाई कर सकते हो। तो कभी कवर क्या होता है कि एनिमी के पीछे से जोन आ जाता है एंड वो कवर में आने की कोशिश करता रहता है, तो उस टाइम पर आपको बस ग्रेनेड को एनिमी के नजदीक में फेंक देना। वो एनिमी जैसे कवर में आने की कोशिश करेगा तो वो ग्रेनेड से डाउन हो सकता है या फिर डैमेज हो सकता है एंड उसके बाद आप और थोड़ा डैमेज देके उसको नॉक कर सकते हो। सो हम बढ़ते हैं नंबर वन ट्रिक की तरफ एंड ये बेसिकली ट्रिक नहीं है, छोटा छोटा टिप है कि आप ये सारे ट्रिक्स को जितने भी मैंने अभी तक ट्रिक बताया है ये सारे ट्रिक्स को आप फ्लैश फ्रीज से भी अप्लाई कर सकते हो।
क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है प्लेयर्स फ्लैश पर इसको ignore कर देते हैं एंड इस चीज को गेम में यूज करते ही नहीं है। सो हम बढ़ते हैं पार्ट टू मतलब ग्रेनेड एंगल्स के बारे में। लेकिन उससे पहले आप लोग मुझे ये बात कमेंट करके बताओ कि आपके पास Beaston पेट है या फिर नहीं, क्योंकि मैं जानना चाहता हूँ कि इस वीडियो से आपका हेल्प हो रहा है या फिर नहीं। सो आप लोग फटाफट कमेंट करो और मैं बात करता हूँ नंबर टेन प्लेस जो कि है क्लॉक टावर। अब इस एंगल के लिए कैरेक्टर स्किल काफी इंपॉर्टेंट है, मतलब केली, आलोक या फिर त्यात्सुया, इन तीनों में से कोई भी कैरेक्टर चलेगा। एंड इनकी एबिलिटी को यूज करते हुए आपको ब्लैक रूफ की बॉर्डर के पास जाना है, बाउंड्री के पास, एंड एकदम ये वाली वॉल से चिपक के आपको ग्रेनेड करना है, जिससे होगा ये कि सामने से जितने भी एनिमी आ रहे होंगे वो लोग इजीली नॉक हो जाएंगे। सो अभी बात करते हैं नंबर नाइन प्लेस के बारे में जो कि हंगर। अब ये ट्रिक एकदम सिंपल है, राउंड स्टार्ट होते ही आपको यही कंटेनर के पीछे आना है एंड बहुत से एनिमी सामने वाले कंटेनर के पीछे कवर लेने आते हैं, then आप उनके ऊपर ग्रेनेड करके उनको इजीली नॉक कर सकते हो। लेकिन एक चीज का प्रॉब्लम हो सकता है कि अगर एनिमी कंटेनर के ऊपर चढ़ जाए then उनको डैमेज नहीं आएगा। सो इस चीज का थोड़ा ध्यान रखना। एंड अगर आपकी स्पॉनिंग अपोजिट साइड पे हो जाए then आपको सेम कंटेनर के पास आना है, लेकिन आपको इस बार थोड़ा आगे जाना पड़ेगा एंड यहाँ से ग्रेनेड करके अगर आप फेंक दोगे then सामने बहुत से एनिमी इजीली नॉक हो जाएंगे। सो फिर बढ़ते हैं नंबर एट की तरफ एंड इसको आप अप्लाई कर सकते हो फैक्ट्री पे। अब इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपका स्पॉनिंग कहाँ हुआ है, क्योंकि आप इस ट्रिक को दोनों तरफ से अप्लाई कर सकते हो। तो सबसे पहला ट्रिक ये है कि आपको ये वाले बॉक्स के पीछे आना है, बहुत से एनिमी सामने से रश करते हैं तो आपको बस ग्रेनेड को कुक करके सामने वाले पिलर पे फेंकना है और वो लोग इजीली नॉक हो जाएंगे। और अगर एनिमी यहाँ से नॉक नहीं होते then आपको आना है ये वाले पिलर पे एंड सामने ग्रेनेड को कुक करके फेंक देना एंड जो भी एनिमी वो वॉल के पीछे होगा वो इजीली नॉक हो जाएगा। और अगर एनिमी इस पोजीशन पे नहीं आते then आपको आ जाना है ये वाली साइड पे, हंड्रेड परसेंट एनिमी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। Then आप ग्रेनेड को कुक करके अगर सामने फेंक दोगे then वो लोग इजीली नॉक हो जाएंगे। अब हम बढ़ते हैं नंबर सेवन ट्रिक की तरफ एंड इसको अप्लाई कर सकते हो कैथोलिक सेवा पे। अब इस ट्रिक को अप्लाई करने के लिए आपको विंडो वाली ट्रिक को अप्लाई करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बोला था कि आप विंडो से विंडो अगर ग्रेनेड करोगे then enemy को पता भी नहीं चलेगा। तो कैथोलिक सेवा पे ये वाले प्लेस पे आप ये ट्रिक अप्लाई कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपको काफी ज्यादा वेट करना पड़ सकता है, तो ये आपकी पेशेंस के ऊपर डिपेंड करता है। तो बस आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, ये वाले विंडो से सामने विंडो पे ग्रेनेड फेंकना है और एनिमी इजीली नॉक हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले चेक कर लेना कि वहां पे एनिमी है या फिर नहीं। एंड इस ट्रिक को अप्लाई करने के टाइम पर हेडफोन होना काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सामने दो विंडो है और एनिमी किसी भी विंडो में हो सकते हैं। सो हम बढ़ते हैं नंबर सिक्स ट्रिक की तरफ एंड इसको अप्लाई कर सकते हो केपटाउन पे। एंड ये ट्रिक को मैं बहुत बार बता चुका हूँ और ये ट्रिक विदाउट Beaston भी वर्क करता है। बस आपको ये वाले विंडो से सामने वाले डोर के पास ग्रेनेड करना है और बहुत से एनिमी इजीली नॉक हो जाएंगे। सो हम बढ़ते हैं नंबर फाइव की तरफ एंड इसको अप्लाई कर सकते हो डैम पे। एंड ये ट्रिक को भी मैं बहुत बार ऑलरेडी बता चुका हूँ एंड ये ट्रिक भी विदाउट Beaston काफी अच्छे से वर्क करता है। सबसे पहले आपको स्पॉट करना है कि एनिमी किस बॉक्स के पीछे है एंड उस हिसाब से आपको ग्रेनेड को कुक करके फेंक देना एंड वो एनिमी इजीली नॉक हो जाएगा। सो हम लोग बात करते हैं नंबर फोर के बारे में एंड इसको अप्लाई कर सकते हो मिल पे। एंड ये ट्रिक को मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, लेकिन इसमें एक छोटा सा चेंजेस है। तो आपको करना ये है कि यहाँ पे आने के बाद सामने जाके एक वॉल लगाना है एंड फिर इस वॉल के कवर में रहते हुए आपको एनिमी के ऊपर ग्रेनेड कर रहा है। लेकिन पहला प्रॉब्लम ये है कि कभी कभार एनिमी ग्रेनेड से नॉक नहीं होते हैं, तो आपको इंडिविजुअली उन पर रश करके गन से उनको क्लियर या फिर डाउन करना पड़ेगा। एंड दूसरा प्रॉब्लम ये है कि जैसे आप यहाँ पे रश करने के लिए आओगे तो बहुत से एनिमी आपके ऊपर उल्टा रश करना स्टार्ट कर देंगे, then आपको थोड़ा बहुत तकलीफ आ सकता है। अब मेरे साथ भी वैसा ही हुआ, लेकिन मेरे पास तसुया था, इसके वजह से मैंने उनको ईजिली नॉक कर दिया। लेकिन आपको इस चीज को अगर हैंडल करना नहीं आता हो then मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप यहां से ग्रेनेड करो। सो हम बढ़ते हैं नंबर थ्री की तरफ एंड इसको आप अप्लाई कर सकते हो सिपेड पे। एंड ये ट्रिक काफी सिमिलर है एयर ड्रॉप की तरह, मतलब आपको एयर ड्रॉप को टारगेट करना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक ऐसा पोजीशन है जहाँ पे एयर ड्रॉप गिरता है, तो आपको उसी को टारगेट करना है एंड जैसे एनिमी उस एयर ड्रॉप को लूटने के लिए आएंगे then आपको उसी पोजीशन पे ग्रेनेड कर देना एंड उनके ऊपर इजीली डैमेज आएगा और वो लोग नॉक हो जाएंगे। सो हम बढ़ते हैं नंबर टू की तरफ एंड इसको आप अप्लाई कर सकते हो एम इलेक्ट्रिक पे। एंड इस ट्रिक को भी मैंने ऑलरेडी बता रखा है और ये भी विदाउट Beaston इजीली वर्क करता है। तो राउंड स्टार्ट होते ही आपको यहाँ पे आ जाना है और बहुत से एनिमी सामने वाले डोर से अंदर आने की कोशिश करेंगे, तो उनके ऊपर इजीली आप ग्रेनेड करके उन लोगों को नॉक कर सकते हो। एंड यहाँ पे एक और ट्रिक है जो कि मैच के बीच में भी काम आ सकता है। तो बहुत बार क्या होता है कि जैसे जैसे जोन छोटा होता रहता है तो सामने वाले डोर से बहुत से एनिमी अंदर आने की कोशिश करते हैं, तो उन एनिमी के ऊपर आप इजीली ग्रेनेड करके उनको नॉक कर सकते हो। लेकिन उससे पहले आपको उनके क्लोजिंग पे जाना पड़ेगा, इसके लिए एक ग्लू वॉल की जरूरत पड़ सकता है। सुबह बढ़ते नंबर वन की तरफ एंड इसको अप्लाई कर सकते हो सेंटोसा पे। एंड ये ट्रिक को मैंने ऑलरेडी बता रखा है, लेकिन विदाउट Beaston के लिए आपको सामने वाले ग्रीन बॉक्स के पास नहीं जाना है, आपको यही घर के पीछे वेट करना है। एंड जैसे ही आपको फुट स्टेप आना स्टार्ट हो जाएगा आपको बस ग्रेनेड को करके सामने वाले वॉल के पीछे फेंक देना। बहुत से एनिमी वहां पे कवर लेने के लिए आते हैं, वो लोग इजीली नॉक हो जाएंगे। अब शायद ये बात आप लोगों को नहीं पता होगा कि ये स्पेशल वीडियो आप सभी के लिए बनाने के लिए मैंने एक से दो हफ्ता विदाउट Beaston गेम प्ले करा है। सो इस चीज को अप्रिशिएट करने के लिए अगर आप एक लाइक कर दोगे then मुझे काफी अच्छा लगेगा। एंड अगर आपको ये जानना है कि ग्रेनेड के साथ क्लू कैरेक्टर को कैसे परफेक्टली यूज किया जाए उसके लिए लेफ्ट वीडियो पे क्लिक करो, या फिर अगर आपको ये जानना है कि ग्रेनेड के लिए कौन सा ग्रेनेड कैरेक्टर कॉम्बिनेशन परफेक्ट है उसके लिए राइट वाले वीडियो पे क्लिक करो। और मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।